नमस्ते दोस्तों तो एक और बड़ी खबर आ रही है कि मारुति Suzuki Swift का नया फेसलिफ्ट होने जा रहा है। 2024 में ही जो कि रिलीज़ होने वाला है, यानी कि लॉन्च होने वाली है। कैसी गाड़ी हो तो सामने डिस्प्ले पे आप देख ही रहे होंगे क्या क्या इस गाड़ी के अंदर आपको मिलने वाला है, वो अभी आपको हम बताने वाले हैं। साथ ही साथ इसमें आपको कितने सीसी का इंजन मिलता है, कितना इसमें आपको पावर देखने को मिलेगा, पेट्रोल है या डीजल है, कौन से कलर में गाड़ी अवेलेबल होने वाली है, जितने भी आपके मन में सवाल उठ रहे हैं सारे का दोस्तों जवाब आज की वीडियो में आपको हम देंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम आपको गाड़ी का नाम बता दें तो वही सेम नाम आपको देखने को मिलने वाला है, मारुति सुजुकी की स्विफ्ट, जो कि 2024 में नई आने वाली है। तो चलिए बात कर लेते हैं इस गाड़ी के थोड़ा बहुत इंजन डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले तो मैं आपको मॉडल बता दूँ तो दोस्तों इस गाड़ी का आपको मॉडल देखने को मिलने वाला है एक्स जी, जी हाँ, स्विफ्ट एक्स जी मॉडल है। और माइलेज की बात करें तो कंपनी क्लेम करिए इस गाड़ी के माइलेज 23.4 किलोमीटर पर लीटर का, जो कि जितना कंपनी क्लेम करती है उससे एक दो किलोमीटर तो खैर कम ही होता है, लेकिन हाँ ठीक है दोस्तों, माइलेज काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको इसमें मिलने वाला है। अठारह बीस का माइलेज दे दे रहा है आपका गाड़ी, तो फिर और क्या ही चाहिए। वहीं इंजन की बात करें तो दोस्तों इस गाड़ी का आपको इंजन अंठा ग्यारह सौ अंठानवे सीसी का देखने को मिलने वाला है। तो इंजन भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल, काफ़ी दमदार देखने को मिलने वाला है इस गाड़ी के अंदर। वहीं मैक्सिमम पावर की बात करें तो दोस्तों ये गाड़ी आपका 89 पीएस का पावर जनरेट करके देने वाला है, जो कि गाड़ी के हिसाब से देखा जाए तो बिल्कुल ओके है। वहीं बात कर ले मैक्सिमम टॉर्क की, तो दोस्तों इस गाड़ी का टॉर्क आपको 113 एनएम का देखने को मिल जाता है। तो इंजन सीसी, पीएस और टॉर्क दोस्तों काफ़ी ज़्यादा शानदार है, आप आंख बंद करके इस गाड़ी को ले सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं ट्रांसमिशन की, क्या गियर बॉक्स ट्रांसमिशन क्या है। तो दोस्तों 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में आपको अवेलेबल देखने को मिलेगी। तो जिनको भी स्विफ्ट ऑटोमेटिक में लेना है वो लोग ऑटोमेटिक ले सकते हैं, और जिनको भी मैनुअल में लेना है मैनुअल भी ले सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और 1.2 लीटर का इंजन आपको देखने को मिलेगा, तीन सिलेंडर इंजन पेट्रोल में आपको ये गाड़ी देखने को मिलने वाला है, जिसका टॉर्क और जो होता है पावर मैंने आपको जस्ट बता ही दिया, तो कोई दिक्कत नहीं है। और इस गाड़ी के अंदर आपको ऑटो कार प्ले जो होता है वो भी आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। एडास का आपको फीचर्स इस गाड़ी के अंदर मिल जाता है, 360 डिग्री कैमरा आपको इस गाड़ी के अंदर मिलने वाला है। मतलब फीचर्स मैं आपको बताऊँ ना तो काफ़ी ज़बरदस्त ज़बरदस्त फीचर्स इसमें आपको मिलने वाला है। और दो वेरिएंट्स में गाड़ी अवेलेबल है, एक तो आपका एम एक्स में मिल जाएगा और दूसरा आपका एम जेड में मिल जाएगा। तो जो भी आपको पसंद आए वो आप ले सकते हैं। एक आपका डीजल हो जाएगा, एक आपका पेट्रोल हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, डीजल में अवेलेबल नहीं है, मैं थोड़ा गलती से बोल गया, डीजल में अवेलेबल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो गाड़ी आपका पेट्रोल में देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, पेट्रोल में गाड़ी आपको सिर्फ मिलेगा। एम एक्स और जेड एक्स जो है आपका हो जाएगा, टॉप एंड वेरिएंट हो गया और बेस मॉडल जो होता है उस टाइप से इसको लॉन्च किया जाएगा। साथ ही साथ बात करें गाड़ी क्या है, हैचबैक है, प्राइम है, सेडान है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों ये जो गाड़ी है हैचबैक में आने वाली है, छोटी गाड़ी और छोटी गाड़ी हैचबैक में आया करती है। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं इस गाड़ी के प्राइसिंग के बारे में और लॉन्चिंग डेट के बारे में।
तो दोस्तों इस गाड़ी का प्राइस एक्सपेक्ट किया जा रहा है छः लाख पचास हज़ार के आसपास हो सकता है, लेकिन इसमें कम ज़्यादा भी देखने को मिलेगा क्योंकि ये जो प्राइस है फिक्स बिल्कुल भी नहीं एक्सपेक्ट है, तो शायद से कम ज़्यादा हो जाए। और बात करें इस गाड़ी के दोस्तों लॉन्चिंग डेट के बारे में, गाड़ी जो है कब लॉन्च होने वाली है, कितने डेट को ये गाड़ी लॉन्च होगी। तो दोस्तों इस गाड़ी का डेट रखा गया है 15 अप्रैल 2024। जी हाँ, 15 अप्रैल 2024 को ये जो गाड़ी है लॉन्च होने वाली है। तो जिनको भी इस गाड़ी का बुकिंग कराना है धराधर बुकिंग कराना स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि फिर आपका टाइमिंग बढ़ जाएगा बुकिंग का। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं ऐसे ही नई इन्फॉर्मेशन के साथ।